ओम स्री गनेशा नमदोस्तो शमाधान ही शमाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 अप्रेल रविवार के रासी फल्क के बारे में की हादिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तो साती सात भूमी भवन वाहन आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकॉर्ण और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वज्रुगों का इशने और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तो साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थें आज उसमें आपको सफलतावश्य मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवश्च चक्ता है नोकरी के लिए दी गई पिरतियोंगी परिक्षा के प्रेणाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एकागर चित रहें आपको सपलता अवस्य ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथ ही किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभिमान किसी भी परस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर कार रहे होगा एक्षित सिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगी और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजितगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यारती हास परियास वे मनुरंजर आदी के व्यर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइद आप अच्छी तरह से जांच पड़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्थ का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखने के आवश्चता है अजनवी वे आय परिशित लोगों से वे लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती हैं किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई अप्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है इसलिए आपको धहरे और सैयम बनाकर रखना अतियावशक हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन है जीवन साथी वे परिवार जनों का सयोग आपके आत्मवल वे आत्मविश्वास को बना कर रखेगा और आप तनावमुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में माता पिता वे घर के बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे इसने आपके आत्मविश्वास को बना कर रखेगा जहां दोस्तों परिवार में आज सांती का वातावन रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मि प्रबल योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय पराप्त करेंगे नए कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साती सात कारे छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदोड में व्यतीत होगा दोस्तों साती सात आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड मेहनत व्य परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिर होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनय भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाब परतन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो कि आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाएक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जै दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उड़ जावान महसूस करेंगे साथी साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद मचलियों को आटे की गोलिया बना कर खिलाएं और मनीमन भगवान शूरदेव का आप इस मरण करते रहें जहां दोस्तों ऐसा करने से भगवान शूरदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपको शीगर ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रे भभुत यासनी से बनने लगेंगे दोस्तों भगवान शूरदेव का शिरवाद आपको ट्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशूरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद